Hello my dear students, welcome to Never Give Up. Today's video is about notice writing for class 12th English, Uttarakhand board specially, और वैसे हर बोर्ड में ये क्वेश्चन आता है। तो आज की वीडियो है नोटिस राइटिंग, कैसे आप अच्छे से नोटिस को लिखें। चार नंबर का ये क्वेश्चन आता है आपका, और अगर आप अच्छे से लिखेंगे, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा आपको लर्न करने की ज़रूरत नहीं होती है। And if you will write notice with correct spelling and with a proper format, then you will get a 4 marks out of 4. So let us learn how to write an effective notice so that you can get uh, full marks in notice writing. तो ये रहा आपका क्वेश्चन, ये नोटिस राइटिंग का है और ये सैम्पल पेपर में भी दिया गया है uttarakhand board के, जो न्यू सैम्पल पेपर है। आपको पता है कि अब 80 मार्क्स का आपका क्वेश्चन पेपर होगा और 20 मार्क्स का आपका स्कूल में reading skill, writing, speaking skill और आपका प्रोजेक्ट और इंटरनल जो यूनिट टेस्ट होते हैं उसके मार्क्स मिलेंगे आपको, 20 मार्क्स के आप टीचर देंगे। तो आपका क्वेश्चन आता है इस प्रकार से, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट होता है क्वेश्चन समझना, जहाँ तक हिंदी मीडियम के स्टूडेंट की बात है। तो क्वेश्चन नंबर 3 है और अधिकांशतः ये बोर्ड के एग्जाम में आपको क्वेश्चन नंबर 3 ही मिलेगा। एडवर्टीजमेंट राइटिंग आता है या फिर नोटिस राइटिंग आता है, तो अगर आप अच्छे से प्रैक्टिस करके रखेंगे तो आपको दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। वाइल वॉकिंग इन द, ये है नोटिस फाउंड और लॉस्ट का, ठीक है। तो फाउंड मतलब क्या होता है, पाया। तो अगर आपको, आपको कुछ मिलता है, खोया है किसी चीज़, खोया पाया जिसको बोलते हैं, किसी ने कुछ चीज़ खो दी है, कहीं गिरा हुआ है और आपने उसको पाया है, तो आप कैसे उस व्यक्ति तक उसको पहुंचाएं, उसके लिए आपको नोटिस लिखना होता है। और उस नोटिस को जहाँ पे आपने वो पाया है, अगर कहीं पार्क में पाया है, कहीं मार्केट में पाया है, तो वहाँ आप जो मेन मेन प्लेसेस हैं वहाँ पे लगा सकते हैं, ताकि अगर जो जिसका वो खोया है वो उसको, अ, कॉन्ट-, आपसे कांटेक्ट करके उसको वापस मिल सके, ठीक है। आप नोटिस को एडवर्टीज़मेंट बना सकते हैं और उसको न्यूज़पेपर में भी दे सकते हैं, लेकिन, अ, मेनली नोटिस को आप, अ, फेमस प्लेसेस पे ही लगाते हैं, ठीक है। So try to understand, let us try to understand the question. While walking in, uh, in a park, while walking का मतलब, अ, जब मैं वॉक कर रहा था, इन ए पार्क, एक पार्क में, इन, अ, हाँ, अब आपके लिए बोला जा रहा है कि while walking in a park, जब आप, अ, किसी पार्क में वॉकिंग कर रहे थे, इन योर नेबरहुड, आपके पड़ोस में, नेबरहुड का मतलब पड़ोस में, you found a small plastic bag, आपको मिला, आपने पाया, फाउंड का मतलब फाइंड की सेकेंड फॉर्म है, पाया एक स्मॉल छोटा सा प्लास्टिक का बैग आपको मिला, कंटेनिंग, कंटेनिंग का मतलब होता है इसके अंदर, जिसके अंदर कुछ रखा हुआ है, तो कंटेन कर रहा है उस चीज़ को। इस क्या कंटेन कर रहा है ये बैग, बैग में कुछ ना कुछ रखा हुआ है, कंटेनिंग सम डॉक्यूमेंट्स, इसमें कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं, एंड सम कैश, कैश मतलब सम मनी, कुछ पैसा भी है। तो अब आपको ये बैग मिल चुका है, ठीक है। राइट अ नोटिस, फिर आपको बोला जा रहा है कि एक नोटिस लिखिए इन अबाउट फिफ्टी वर्ड्स। बहुत ज़्यादा वर्ड्स में नहीं लिखना है क्योंकि चार मार्क्स का क्वेश्चन है तो उतना ही लिखना है। About fifty words to be put on the park notice. और आपको जिस पार्क में मिला है वहाँ का नोटिस बोर्ड होता है, हर पार्क में नोटिस बोर्ड होता है, तो वहाँ के नोटिस बोर्ड बोर्ड पे चिपकाने के लिए। आस्किंग द ओनर, और आपको ओनर को ये कहना है कि आस्किंग मतलब कहते हुए ओनर को टू आइडेंटिफाई, कि इसको पहचानिए, आइडेंटिफाई का मतलब पहचानिए, एंड कलेक्ट इट, और इसको कलेक्ट कीजिए मतलब इसको प्राप्त कीजिए फ्रॉम यू, आपसे। यू आर, फिर ये भी बता रहा है कि आप कौन हैं, you are Amit oblique Amrita. तो आपको इन्हीं का नाम लास्ट में लिखना है, जो मैं फॉर्मेट बता रहा हूँ उसमें इन्हीं का नाम लिखना है, अपना नाम मत लिखना, ठीक है। सो क्वेश्चन हमने समझ लिया है, अब हम देखते हैं आंसर कैसे लिखना है। तो आंसर आपने अपने आंसर शीट के बीच में लिख दिया कि answer of question number three. फिर आपने एक डिब्बा बनाना है बड़ा सा, थोड़ा सा इसका फॉर्मेट मैं आपको दिखा देता हूँ इस तरीके से, ठीक है ना। तो एक सुंदर सा आपने ऐसा बनाना है और उसके अंदर आपने ये बड़ा बड़ा लिख देना है कि नोटिस, बड़े बड़े लेटर में लिख देना है। और इसको स्केच से आप लिखेंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा इस नोटिस को, और इसको ऐसे बॉक्स के अंदर बना देना जैसे मैंने बना रखा है। तो स्केच से ये लिखना है और कैपिटल लेटर में लिखना है, ध्यान रखना। फिर जिस दिन आपका एग्ज़ाम हो रहा है आप उसी डेट के लिख दीजिए, फाइव जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री या मार्च में आपका एग्ज़ाम होगा तो ट्वेंटी फाइव मार्च, जिस भी डेट को twenty five March two thousand twenty three, ठीक है। अब आपने क्योंकि ये पाया है तो इसलिए आप लिख देंगे फाउंड फाउंड फाउंड, मतलब पाया पाया पाया, ठीक है, कुछ मिला है। अगर कुछ खोया है तो उसके लिए लॉस्ट लिख देंगे, ठीक है, लॉस्ट लॉस्ट लॉस्ट। और तो थोड़ा सा ये ध्यान रखना, ये नोटिस सबसे पहले आएगा ऊपर, उसके बाद डेट आएगी यहाँ पे फॉर्मेट में, यहाँ पे नोटिस लिख दिया, फिर डेट आएगी और फिर नीचे आपने लिख दिया लॉस्ट या फाउंड जो भी हुआ। तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखना क्योंकि इसको अक्सर बच्चा भूल जाता है और ऐसे नहीं लिखता है, ठीक है। तो उसके बाद देखो इसमें कॉमन से है लिखने के लिए, बहुत ज़्यादा नहीं लिखना है, ज़्यादा से ज़्यादा आपको पाँच या छः लाइन लिखनी है, बस पाँच और छः लाइन में आपका पचास वर्ड पूरे हो जाते हैं जो भी आपकी आंसर शीट होगी, ठीक है। तो आपने लिख दिया this is to inform all the readers. This is to inform all the readers का मतलब है कि सभी रीडर्स, रीडर्स मतलब पाठकगण या लोकल रेजिडेंट्स भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं रीडर की जगह पे, सभी स्थानीय निवासियों को सूचित किया जाता है। तो अगर ये इंग्लिश में लिखना होता है तो this is to inform, inform मतलब सूचित किया जाता है ऑल द रीडर्स, सभी रीडर्स को, दैट मतलब कि येस्टरडे कि कल, I have found a small plastic bag, मुझे एक प्लास्टिक बैग मिला है, छोटा सा प्लास्टिक का बैग मिला, uh, अंडर द बेंच, एक बेंच के नीचे, नियर द स्विंग, स्विंग्स मतलब झूले होते हैं ना, पार्क में झूले होते हैं, तो झूले के पास में किसी बेंच के नीचे, बेंच होता है बैठने के लिए वहाँ पे, ठीक है। विच कंटेन्स, जिसमें है, कंटेन का मतलब मैंने बता दिया जिसके अंदर कुछ है, सम डॉक्यूमेंट्स, कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं, सम मनी, कुछ पैसा भी है उसमें, बस इतना आपने लिख दिया। फिर आपने लिख दिया the owner of the bag, this bag, कि इस बैग के जो ओनर है, ओनर मतलब जिसका भी ये है, मालिक होता है इसका मतलब, जो भी इसका ओनर है, कैन कॉन्टैक्ट मी, वो मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकता है ऑन माई फ़ोन नंबर, मेरे फ़ोन नंबर पे, and give his identity proof, और अपना आइडेंटिटी प्रूफ दे सकता है कि भाई मैं ये व्यक्ति हूँ, फलां फलां सब कुछ, I am so and so, मतलब बता दिया कि मैं ये हूँ। टू कलेक्ट दिस बैग, इस बैग को कलेक्ट करने के लिए लास्ट में आपने थैंक यू लिख दिया और नीचे जो क्वेश्चन में नाम दे रखा है वो आपने लिख दिया। क्वेश्चन में अमित दे रखा, अमृता दे रखा है, तो दोनों, दोनों का मत लिखना, या तो एक का ही लिखना है। और लोकल रेजिडेंट कॉन्टैक्ट नंबर डाल दिया और ये आपका नोटिस हो गया। तो इसमें बहुत ज़्यादा नहीं है, अगर कुछ और चीज़ भी खोई है बैग के अलावा कुछ और खोया है तो this is to inform all the local residents और readers that yesterday I found wrist watch, अब मैंने कल एक वॉच पाई, या yesterday I found a phone, mobile phone, यहाँ पे मोबाइल फ़ोन लिख दो, ठीक है ना, यहाँ पे मोबाइल फ़ोन लिख दो प्लास्टिक बैग की जगह, बाकी सब वही रहेगा। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। Thank you very much.